गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम हिंदी काव्य में पाठ एक कबीर दास जी का जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे। संत कबीर दास का जन्म काशी वाराणसी में सन तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी चौदह सौ पचपन विक्रम संवत में हुआ था। कबीर दास के जन्म के समय में विद्वानों में मतभेद रहे हैं। एक किंवदंती के अनुसार किसी विधवा ब्राह्मणी ने कबीरदास को जन्म दिया। विधवा होने के कारण लोकलाज के भय से वह कबीरदास को लहरतारा नामक एक तालाब के समीप छोड़कर छोड़कर आई। नीरू और नीमा नामक जुलाहा दंपति ने उठा लिया और इनका पालन पोषण किया। हिंदू परिवार में जन्म और मुस्लिम परिवार में पालन पोषण होने के कारण इनमें हिंदू मुस्लिम दोनों धर्मों के संस्कार देखे गए। इनका विवाह लोई नामक स्त्री के साथ हुआ था। इनके दो संतानें थीं, जिनका नाम कमाल और कमाली था। कबीरदास के गुरु रामानंद जी थे। कबीर प्राकृतिक से घुमक्कड़ थे। इनका बचपन मगहर में व्यतीत किया और बाद में वे काशी में बस गए। जीवन के अंतिम समय में वे पुनः काशी से मगहर चले गए। मगहर में ही लगभग 120 वर्ष की आयु में सन 1518 ईस्वी संवत 1575 में इनका निधन हो गया। कबीरदास जी की निम्नलिखित कृतियाँ हैं। कबीर की रचनाएं बीजक नामक ग्रंथ में संकलित हैं, जिसके तीन भाग हैं। पहला साखी, इसमें कबीर की शिक्षाओं और सिद्धांतों को दोहे नामक छंद के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। दूसरा है शब्द, इसमें कबीर के गय पद संग्रहित हैं। गय पद होने के कारण इनमें संगीतात्मकता है। इन पदों में कबीर की प्रेम साधना व्यक्त हुई है। तीसरा है रामायणी, चौपाई छंद में रचित इन पदों में कबीर के रहस्यवादी दार्शनिक विचार प्रस्तुत हुए हैं। धन्यवाद।